नमस्कार दोसको बहुत बहुत स्वागत आपका हमारे चैनल इंडिन जुगाट टेक में फ्रेंट्स मेरे पास है आज यह वायरलेस एरफोन जो कि यहाँ पर है और फ्रेंट्स मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यह मैंने एली एक्स्प्रेस से ओरर किये हैं और मुझे इन पर कोई भी कस्तम चार्जेज पे नहीं करना पड़ा है सिर्फ जो इनका प्राइज है वो ही मुझे पे करना पड़ा है और आपके लिए best by price link मैंने decision में दिया है आप वहाँ से जाके एक पर चेक कर सकते हैं या purchase करना चाहे तो purchase कर सकते हैं तो चलिए आप इसके unboxing करते हैं सबसे पहले मैं आपको box के बारे में दिखा देता हूँ box पर क्या कुछ specifications वगेरा mention है तो इधर देखेंगे तो आप यहाँ पर आपको दिखेगा चाइना की जो company है उसका नाम दिखेगा और made in China आपको दिख जाएगा अगर दूसरी तरफ देखा जाए तो यहाँ पर उपर की तरफ आपको मिलेगा ओ वेवो लिखा हुआ उसके बाद में इस तरफ आप देखेंगे यहाँ चाइनीज पर यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है वो यही साइड डिटेल लिखी गई होगी पता नहीं क्या लिखा गया है उसके बाद यहाँ पर तो आपने देखी लिए यह एरफोन का जो बॉक्स है वो दिखा रखा है और इधर अगर हम स्पेसिफिकेशन देखी जाए तो आप इसमें जो है वायरलेस म्यूजिक यानि की वायरलेस के दवारा ही बिना अपना जो है हैड़फोन को वायर से कनेक्ट किये हुए ही आप मतलब यहाँ पर म्यूजिक सुन सकते हैं और स्टीरियो साउंड आपको मिलने वाला है हैंस फ्री स्पिकरफोन आपको मिलने वाले और स्वेट प्रूप यानि कि हलके खूल के आपके जो स्वेट रहेंगे उससे को कोई नुपसान नहीं पहुचने वाला है साथ में आपको आपको मिलने वाला ओटो चार्जर देखते हैं क्या आप चार्जर कैसे होगा क्या कुछ इसमें फंक्शन दिया गया है इधर कुछ भी नई है नीचे की तरफ फकर की यहाँ पर देखेंगे तो यह यहाँ पर अपन करने के लिए तो görev जो यहाँ पर बॉक्स दिया गया है आप देख सकते काफ़ी बड़ा बॉक्स दिया गया ऐसा लग रहा है जैसे हमारे जो smart phones रहते हैं उनका जो box आता है उस type का box आपको मिल रहा है तो सायद देखते हैं कुछ क्या कुछ इसके अंदर कुछ नया मिलने वाला है क्योंकि earphone के लिए इतना बड़ा box मैंने पहली बार देखा है तो ये आ गया है box हमारे पास निकल कर और यहां से इस box को अब हम कर लेते हैं open काफी यहां पर जो है tight packaging इसकी की गई है तो सायद कुछ ये बहुत ही यहां से hard है लेकिन ये मैंने इसको यहां से निकाल दिया है और यहां पर जो है कुछ manual होगा सायद यहां पर pairing करने के बारे में बताया गया कैसे आप अपने headphone को connect कर सकते हैं अपने phone के साथ तो इसका मतलब यह है आपको जो है 5 second के लिए यहां पर बटन दिये गए है वो आपको प्रेस करने होंगे तो चलिए इसको भी यहां से open कर लेते हैं box को और इसको तो हम रखते हैं साइड में और यह है आपके पास जो main earphones है वो और यहां पर अगर मैं आपको दिखाने की कोशिश करो कि इस box में आपको क्या मिलने वाला है तो इसमें देखते हैं तो इस box में देखते हैं कि क्या कुछ आपको मिलने वाला है तो यहां पर सायद आपको जो है charging के लिए cable मिलने वाली है और यहां पर जो है manual दिया गया है और यहां पर दो यहां पर आप इसमें आपको दो extra rubber के जो grips रहते हैं वो दिये गए आपके ear के इसाफ से आप adjust कर सकते हैं तो कुछ इस तरह के ear phone आपको मिलने वाले box में तो आप box देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपको मिलने वाला है तो मैं अगर इसे open करने की courses करूँ तो मैं आपको यह ऐसे बस इसको आपको ऐसे गुमाना है तो आपके जो ear phone है वो आपके सामने आपको देख जाएंगे दोनो ear phone तो एक ही यह पहले वाला है और दूसरा आप देख सकते हैं यह दूसरा ear phone है तो यहाँ पर आपको charging के लिए port मिलने वाला है ताकि आप अपनी जो charging cable है वो यहाँ पर attach कर सके और अपने इन दोनो ear phones को आप charge कर सके लेकिन मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर पहले ही इसके अंदर battery दी गए ताकि इनको आप charge कर सके कभी भी यानि कि आपको हमेशा charging पर लगाने के अवसकता नहीं है बस आप इसमें आप इनको attach कर देंगे अगर आपने पहले charge किया हुआ इस box को यानि कि यह power bank के रूप में काम करने वाला है आपका और देखे यह जो ear phone है वो यहाँ पर दिखा दिया गया है automatic charging के बारे में red light और यह तो मैं आप इनको connect करना चाहता हूँ कैसे ही आपके connect करने में आपको दिखाना चाहता हूँ तो दोस्तो इन दोनो ear piece को on करने के लिए आपको 5 second के लिए यह button प्रेस करना है और उसके बाद में जब इनको अपने phone से connect करोगे तो इसमें एक और voice आता है कि आपका जो earphone है वो phone के साथ में connect हो चुका है यानि कि आपको पता लग जाता है कि आपका जो earphone से वो connect हुआ है नहीं हुआ है और जो यह light यहाँ पर blink होने लग जाती आपको अपने mobile को इनके साथ में connect करना हुआ तो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि कैसे आपको इनको connect करना है अपने phone के साथ में और friends अपने mobile से connect करने के लिए आपको अपने mobile के Bluetooth setting में जाना है Bluetooth on कर देना है तो आपके जो क्या हूँ 62 नाम का जो है यहाँ पर Bluetooth device आपको दिखाई दे जाएगा जो कि आपके यह earphone होंगे तो देखें यहाँ पर यह blink कर रहे है तो आप भी इस पर आप click कर देंगे तो आपका यह device इनके साथ में connect हो जाएगे और जो song है वो भी यहाँ पर play हो चुका है तो अगर मैं phone के पास इनको लाकर दिखाऊं तो सायद आपको कुछ सुनाई दे मतलब काफी loud sound इनसे मिलता है आपको तो मैंने इनको चेक किया है उसके बाद में यह मैं वीडियो बना रहा हूँ रिव्यू का अलग बनाया और जो unboxing का था वो मैंने पहले बनाया था और जो यह वाला part है वो मैं अलग से suit कर रहा हूँ इनको चेक करने के बाद में तो मुझे इनका जो sound लगा है वो काफी अच्छा sound लगा है दोस्तो अब तो दोस्तो यह था मेरा review ओ वेवो के Q66 wireless earphones जो की मुझे काफी पसंद आया और मैं आपको भी recommend करूंगा कि अगर आप भी wireless earphone चाहते थे तो यह आपके लिए best option हो सकता है और आपको इनका best buy link decision में दिया गया है आप एक बार वहाँ पर इन्हें चेक कर सकते हैं कि जो इसका price वो भी काफी कम रखा ग आप जार आप वह आपके लिए झाल झाल